आज की इस वीडियो में हम Patiyala kurti की कटिंग और stitching करने वाले हैं। तो इसके लिए हमने दो मीटर कपड़ा लिया है। इसका उल्टा साइड हम बाहर की तरफ करके रखेंगे और सीधा साइड हम अंदर की तरफ कर लेते हैं और इस तरह से इसे डबल फोल्ड कर लेते हैं। और अब इस साइड से हम इसे एक बार और फोल्ड करेंगे इस तरह से। तो ये हमने इसे बराबर से फोल्ड कर लिया। तो ये हमारे पास फोर लेयर आ गए हैं। तो फ्रंट और बैक दोनों साइड हम एक साथ ही कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने 11 इंच चौड़ाई में इसे इस तरह से फोल्ड करके रखा है। नीचे की तरफ जो अनइवन कपड़ा है उसे हम बाद में कट करके अलग कर देंगे। तो यहाँ से हम सीधी लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। इस लाइन के नीचे के कपड़े को हम बाद में कट कर देंगे। तो Patiyala kurti हम बना रहे हैं तो इसकी बॉटम साइड से मुड़ाई ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर हम ढाई इंच एक्स्ट्रा कपड़ा रख रहे हैं नीचे की तरफ मुड़ाई के लिए। तो यहाँ पर निशान लगा दिया है, सीधी लाइन ड्रॉ कर देते हैं। और अब इस लाइन से ऊपर की तरफ हम कुर्ती की लेंथ के लिए मार्किंग करेंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग जितनी चाहे उतनी लेंथ रख सकते हैं, कम ज़्यादा जितनी भी चाहें। तो यहाँ से हम इंच टेप से इसे नाप लेते हैं। तो ऊपर तक इसकी लंबाई हमारे पास आ गई है लगभग साढ़े तैंतीस इंच। तो पूरा कपड़ा हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। अभी हम शोल्डर के लिए मार्किंग करेंगे। तो यहाँ से हम शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे 6.5 इंच पर। बैक नेक हम 5 इंच रख रहे हैं, इसलिए शोल्डर हम 6.5 इंच रख रहे हैं। आर्म होल के लिए निशान लगाएंगे 7 इंच पर। यहाँ से सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। यहाँ से भी हम सीधी लाइन ड्रॉ कर देते हैं। ये हमारी चेस्ट लाइन हो गई है। इस पर हम चेस्ट का मेजरमेंट डालेंगे। अब ऊपर की तरफ से ही हम एक निशान लगाएंगे 14 इंच पर और एक निशान हम लगाएंगे 21 इंच पर। तो ये हमारी हिप लाइन हो गई है। तो इसे हम सीधी ड्रॉ कर देते हैं इस तरह से। इस पर हिप का मेजरमेंट डालेंगे और ये हमारी हो गई है वेस्ट लाइन। इस पर हम वेस्ट का मेजरमेंट डालेंगे। चेस्ट राउंड का फोर्थ पार्ट करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास चेस्ट का फोर्थ पार्ट हो गया 8.25 इंच और इसमें हम आधा इंच लूजिंग ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आधा इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक लेंगे। अभी वेस्ट राउंड का फोर्थ पार्ट करेंगे। तो जितना भी आपका वेस्ट राउंड हो उसका फोर्थ पार्ट करें तो हमने 7.5 इंच पर निशान लगाया। अब यहाँ से हम आधा इंच एक्स्ट्रा लेंगे लूजिंग के लिए मार्जिन।
अब यहाँ पर हम हिप राउंड का फोर्थ करेंगे और मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर हम 8.5 इंच पर निशान लगा रहे हैं और आधा इंच हम एक्स्ट्रा ले रहे हैं लूजिंग के लिए। तो यहाँ पर हमने निशान लगा दिए हैं। अब इन सारे निशानों को हम मिला देते हैं। तो यहाँ पर हम हिप कर्व स्केल का यूज़ कर रहे हैं लाइन ड्रॉ करने के लिए। तो ये हमने मार्किंग कर ली है। अब यहाँ से हम सिलाई मार्जिन के लिए भी निशान लगा लेते हैं। तो सिलाई मार्जिन हम रखेंगे डेढ़ इंच। आप डेढ़ से दो इंच तक सिलाई मार्जिन रख सकते हैं। यहाँ पर हम डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन रख रहे हैं। अब यहाँ पर हिप की तरफ हम सिर्फ वन इंच सिलाई मार्जिन रखेंगे। यहाँ पर हमें सिर्फ वन इंच एक्स्ट्रा रखना है। और अब यहाँ से भी हम सारे निशानों को लाइन ड्रॉ करके मिला देते हैं। ये हमने मार्जिन के लिए भी लाइन ड्रॉ कर ली है। अब यहाँ से हम हिप का मार्किंग उठा लेते हैं। तो ये हमारे पास आ गया है साढ़े दस इंच। तो यहाँ से हम ग्यारह इंच पर निशान लगाएंगे। आधा इंच हम यहाँ पर एक्स्ट्रा रख रहे हैं। आप चाहें तो साढ़े दस इंच भी रख सकते हैं बराबर से। यहाँ पर मार्किंग कर दी है। अब यहाँ से सीधी लाइन ड्रॉ कर देते हैं। तो यहाँ से भी हमने मार्किंग कर ली है। अब यहाँ से हम आर्म होल की शेप के लिए मार्किंग कर लेते हैं। तो यहाँ से पहले हम जो बैक आर्म होल है उसकी मार्किंग कर लेते हैं। फ्रंट आर्म होल के लिए हम फैब्रिक बाद में कट कर लेंगे। तो यहाँ पर हम बैक आर्म होल के लिए ये हमने शेप ड्रॉ कर दी है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो जिस तरह से हमने मार्किंग करी है वहाँ से हम इसे कट कर लेते हैं। यहाँ से भी हम इसे कट करके अलग कर लेते हैं। तो ये हमने फ्रंट और बैक दोनों पीस हमने कट कर लिए हैं। अब यहाँ से हम नेक के लिए मार्किंग कर देते हैं। तो नेक हम यहाँ पर ढाई इंच चौड़ा रख रहे हैं। यहाँ से बैक पार्ट को हम निकाल देते हैं और ये जो दूसरा पार्ट है ये हमारा फ्रंट पार्ट हो जाएगा। तो इसमें से हम फ्रंट आर्म होल के लिए आर्म होल को थोड़ा सा छांट लेते हैं इस तरह से। तो ये हमने फ्रंट पार्ट भी कट कर लिया है। अब बचे हुए कपड़े में से हम स्लीव्स निकाल लेते हैं।
ये कपड़ा हमारे पास दो लेयर में फोल्ड करके रखा हुआ है, इसे एक बार और फोल्ड कर लेते हैं। तो ये हमारे पास फोर लेयर में फैब्रिक आ गया है। तो दोनों स्लीव्स हम साथ में ही कट कर लेंगे। तो स्लीव्स कट करने के लिए सबसे पहले जो हमारा बैक पार्ट है उसका हम आर्म होल नाप लेते हैं। ऊपर की तरफ सिलाई मार्जिन छोड़ देंगे शोल्डर की तरफ, और साइड से भी हमने जितना सिलाई मार्जिन रखा है उतना हम छोड़ देंगे। डेढ़ इंच हमने रखा है और यहाँ से हम इंच टेप से इस तरह से इसके आर्म होल को नाप लेते हैं। तो ये हमारे पास आ गया है आठ इंच। अब यहाँ से कपड़े को हमें मोड़ के रखना है। आठ इंच हमारे पास आया है तो इसमें हम लगभग दो से ढाई इंच हम एक्स्ट्रा कपड़ा रखते हुए इसे यहाँ से इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो ये हमने इसे फोल्ड कर लिया है और अब यहाँ से जो किनारी वाला पार्ट है इसे हम बाद में कट करके अलग कर देंगे। लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और अब यहाँ से हम स्लीव्स की लेंथ के लिए मार्किंग करेंगे। तो जितनी भी आप स्लीव्स की लेंथ रखें उसमें one inch extra margin add करके मार्किंग करें। तो यहाँ पर हम सोलह इंच पर निशान लगा रहे हैं। अब यहाँ से हम आठ इंच पर निशान लगाएंगे जो कि हमने आर्म होल मेज़र करा था, निशान लगा देते हैं। और अब इस निशान से हम ढाई इंच अंदर की तरफ एक और निशान लगाएंगे कैप हाइट के लिए। यहाँ पर हमने निशान लगाया। अब यहाँ से भी हम बराबर से आठ इंच पर निशान लगाएंगे। हमने मार्किंग कर ली है। अब इस निशान को हम यहाँ से तिरछी लाइन ड्रॉ करके मिला देते हैं। अब इस तिरछी लाइन का हम सेंटर पॉइंट निकालेंगे। तो इस तरह से इंच टेप को रखेंगे और इसे फोल्ड कर लेते हैं। सेंटर पॉइंट निकालेंगे, मार्किंग करेंगे, आधा इंच बाहर की तरफ निशान लगाएंगे और यहाँ से हम स्लीव का शेप ड्रॉ करेंगे। अब यहाँ से हम सिलाई मार्जिन लेंगे डेढ़ इंच। जितना कुर्ती में सिलाई मार्जिन रखें स्लीव में भी उतना ही मार्जिन रखें। अब यहाँ से हम निशान लगाएंगे। स्लीव राउंड फाइव इंच, इसमें डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन ऐड करा, मार्किंग कर लिया है। और अब यहाँ से हम आर्म कर्व स्केल की हेल्प से यहाँ पर शेप ड्रॉ कर देते हैं। अगर आपके पास इस तरह का स्केल ना हो तो आप सीधी लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ से हम इसे कट कर लेते हैं। ये हमने स्लीव कट कर ली है। अब यहाँ पर सेंटर पॉइंट पर मार्किंग करेंगे और इस तरह से दोनों स्लीव को खोलेंगे। और फ्रंट आर्म होल के लिए हम यहाँ से कपड़े को थोड़ा सा छांट लेते हैं, नॉचेस लगाकर मार्किंग कर लेते हैं। ये हमारा फ्रंट आर्म होल हो गया है। तो दोनों स्लीव्स हमने कट कर ली हैं।
बैक नेक हमने बुकरम पट्टी से तैयार कर लिया है। यहाँ पर हाथ से ही हम बाद में तुरपाई करके इसे तैयार कर लेंगे। और फ्रंट नेक भी हमने तैयार कर लिया है बुकरम पट्टी से। इस तरह से कॉन्ट्रास्ट फैब्रिक से हमने ये नेक डिज़ाइन रेडी करा है। तो फ्रंट और बैक नेक का डिटेल में हमारा अलग से वीडियो हो चुका है पहले कटिंग और stitching का। तो अब यहाँ से हम शोल्डर से सिलाई लगाकर इस पर जोड़ लगा लेते हैं। तो दोनों का सीधा साइड हम एक दूसरे की तरफ करके रखेंगे और शोल्डर से सिलाई लगा लेते हैं। ये हमने शोल्डर से सिलाई लगा ली है। अब हम स्लीव्स रेडी कर लेते हैं। तो ये हमारी स्लीव्स हैं, जहाँ पर हमने फ्रंट नेक के लिए जो फैब्रिक यूज़ करा है डिज़ाइनिंग के लिए, वही हम स्लीव्स की डिज़ाइनिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमने ये कॉन्ट्रास्ट फैब्रिक यूज़ करा है। आप चाहें तो सिंपल डबल फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगा सकते हैं स्लीव्स पर। तो इसके लिए आप सिलाई मार्जिन एक्स्ट्रा रखें स्लीव्स में। तो यहाँ पर हम स्ट्रैप से सिंपल सा डिज़ाइन बना रहे हैं। ये हमने स्लीव पर ये स्ट्रैप स्टिच कर ली है और इसी तरह से हमने ये दोनों स्लीव्स रेडी कर ली हैं यहाँ पर। अब हम इन्हें कुर्ती के साथ में स्टिच करेंगे। तो स्लीव का फ्रंट आर्म होल और कुर्ती का फ्रंट आर्म होल दोनों को हम एक तरफ रखते हुए सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर दोनों की सीधी साइड हमने एक दूसरे की तरफ करके रखे हैं, स्लीव के और कुर्ती के। यहाँ से बराबर से पकड़ेंगे और इस पर सिलाई लगा लेते हैं। इसी तरह से हम दूसरे साइड भी स्लीव स्टिच कर लेते हैं। ये हमने दोनों साइड स्लीव स्टिच कर ली हैं। अब हम फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हमने मार्किंग कर ली है फिटिंग के लिए, इसी निशान पर हम सिलाई लगा लेते हैं।
अब यहाँ से हिप के लिए जो हमने मार्किंग करा था स्लिट के लिए, यहाँ तक हम सिलाई लगाएंगे। तो ये हमारी स्लिट के लिए मार्किंग आ गई है, यहाँ तक सिलाई लगाएंगे। रिवर्स स्टिच लगाकर यहाँ से सिलाई को अच्छे से लॉक करेंगे। इसी तरह से दूसरे साइड भी सिलाई लगाएंगे। तो देखिए हमने दूसरे साइड भी फिटिंग की सिलाई लगा ली है। अब हम बॉटम साइड से मुड़ाई करेंगे। तो यहाँ से लगभग आधा इंची कपड़ा इस तरह से फोल्ड करेंगे और इस पर सिलाई लगा लेते हैं। ये हमने सिलाई लगा ली है। अब जितना हमने मार्जिन रखा था उतना हम फैब्रिक को यहाँ से फोल्ड करेंगे इस तरह से। तो Patiyala kurti के बॉटम की तरफ हम मुड़ाई ज़्यादा रखते हैं। तो ये हमने फोल्ड करके और यहाँ से हम इस पर बड़ी वाली सिलाई लगा लेते हैं। कच्ची सिलाई हमें लगानी है कि यहाँ पर हम बाद में हाथ से तुरपाई करने वाले हैं। तुरपाई करने के बाद में हम इस सिलाई को निकाल देंगे। Patiyala kurti में यहाँ पर हाथ से तुरपाई होती है स्लिट पर, साइड से भी और बॉटम से भी। तो ये हमने सिलाई लगा ली है। इसी तरह से दूसरे साइड भी सिलाई लगाएंगे। तो देखिए दोनों साइड हमने इसी तरह से सिलाई लगा ली है। अब हम साइड की स्लिट के लिए भी सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ से हम लगभग आधा इंच इस तरह से फोल्ड करेंगे, एक बार और फोल्ड करेंगे, डबल फोल्ड कर लिया है। और यहाँ पर भी हम बड़ी वाली सिलाई लगाएंगे। इस साइड से भी हमें हाथ से बाद में तुरपाई करनी है और इस सिलाई को हम निकाल देंगे। तो आपकी मशीन में जो बड़ी सिलाई हो वो आप लगा लें। इसी तरह से हम दूसरे साइड भी स्लिट के लिए सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए ये कुर्ती हमने तैयार कर ली है। नेक भी हमारा फिनिशिंग से रेडी हो गया है।
और स्लीव्स भी हमने फिनिशिंग के साथ में स्टिच कर ली है। और आप देख सकते हैं हमने जैसे फ्रंट नेक में डिज़ाइन बनाई है, इसी कॉन्ट्रास्ट से हमने स्लीव्स में भी यहाँ पर ये डिज़ाइन बना ली है। तो इस तरह से ये नेक और स्लीव्स दिखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं और बनाना भी सिंपल है। और यहाँ पर हमने हाथ से तुरपाई करके इस पर अच्छी तरह से हमने प्रेस कर लिया है और जो सिलाई हमने लगाई थी उसको हमने निकाल दिया है। तो इस तरह से ये हमारी Patiyala kurti बनकर तैयार हो गई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह के और नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा।